जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं 23 सितंबर 2020 में राहु देव राशि को परिवर्तन कर रहे हैं और वृषभ राशि के अंदर वो प्रवेश करने वाले हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे। और 12 अप्रैल 2022 तक वो वृषभ राशि के अंदर रहने वाले हैं, यानी कि 18 महीने राहु देव वृषभ राशि के अंदर रहने वाले हैं। तो ऐसे में राहु 12 राशियों पे क्या इफेक्ट रहेगा उनका, किन राशियों का जैकपॉट लगेगा, किन राशियों को हानि होगी, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और मित्रों, एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर आपको ये पेशकश बहुत पसंद आई, हमारी Astro aaj की जो टीम है बड़ी मेहनत कर रही है इस कॉन्सेप्ट को बनाने के लिए, अगर आपको ये पसंद आता है राहु का जो राशि परिवर्तन का ये एपिसोड, तो इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले राहु के मंत्र से हम शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की। तो राहु का मंत्र है ओम अर्धकायम महावीर्यम चंद्रादित्य विमर्दनम सिंगिका गर्भ संभूतम तम राहु प्रणमाम्यहम। यानी कि पहले हम ये जानते हैं कि राहु कौन है। और मित्रों, आप लोगों को मैं परिचय कराना चाहता हूं कि राहु महाराज कौन है। राहु महाराज वो हैं जो देवताओं की पंक्ति में बैठकर अमृत का पान कर गए। राहु महाराज से ज़्यादा बुद्धिमान, शातिर कोई नहीं। और राहु जिनकी कुंडली में अच्छा बैठा होता है, जिनको जिनकी कुंडली में अच्छी स्थिति के अंदर राहु होता है, तो ऐसी स्थिति के अंदर जो राहु होता है वो बहुत अच्छा रिजल्ट प्रदान करता है। अब हम ये बात कर लेते हैं कि कुंडली के अंदर जो राहु होता है वो कहाँ कहाँ पर अच्छा रिजल्ट देता है, कहाँ कहाँ पर खराब रिजल्ट देता है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखिए, कुंडली के अनुसार अगर हम देखा जाए तो राहु कुंडली के अनुसार तृतीय भाव में, छठे भाव में और ग्यारहवें भाव के अंदर अगर आपकी कुंडली में राहु बैठे होते हैं तो देवताओं का उनको वरदान है। ऐसे में जातक और जातिकाओं को मशहूर बनाते हैं। ऐसे में राहु व्यक्ति को सेलिब्रिटी बनाता है, बहुत बुद्धिमान और बहुत धनवान बनाता है। यदि आपकी कुंडली में तृतीय में, छठे में और ग्यारहवें भाव में अगर राहु है तो और आप अभी स्ट्रगल कर रहे हैं तो यकीन हार मत मानिएगा मित्रों, विजय अभी आपकी बाकी है, आप जीवन में अपने लक्ष्य को जरूर पाएंगे। अब दूसरी स्थिति की बात कर लेते हैं। यदि आपकी कुंडली के अनुसार राहु वृषभ राशि के अंदर, तुला राशि के अंदर, मकर राशि के अंदर और कुंभ राशि के अंदर अगर विराजमान है तो व्यक्ति को वो जो ये राहु है वो गरीब से अमीर बना देता है। तो मित्रों अब हम तीसरी स्थिति की बात करते हैं। अगर आपकी कुंडली में, मित्रों कुंडली खोल के देख लो तभी समझ में आएगा कि राहु के राशि परिवर्तन से आपके जीवन में क्या अंतर आ रहा है। यदि आपकी कुंडली में मेष राशि में, सिंह राशि में, धनु राशि में, वृश्चिक राशि के अंदर अगर राहु विराजमान है तो ऐसे में जातक को नशेड़ी बना देता है, ऐसे में शत्रुता करा देता है, ऐसे में आपको पल पल धोखे मिलेंगे, ऐसे में जेल यात्रा करा देता है, ऐसे में जीवन में कोर्ट केस की स्थितियां बन जाती है मित्रों। तो ये हो गया। आप चौथी बात हम देख लेते हैं। अगर कुंडली में चौथी स्थिति की बात करें, यदि आपकी कुंडली में छठे भाव में, आठवें भाव में या बारहवें भाव के अंदर राहु अगर स्थित है तो ऐसे में व्यक्ति को आ, को मिर्गी से संबंधित प्रॉब्लम, दौरों से संबंधित प्रॉब्लम, नसों से संबंधित प्रॉब्लम, भूत प्रेत गुप्त रोग से संबंधित प्रॉब्लम, बहुत बार जीवन के अंदर अवैध संबंध भी पाए जाते हैं अगर आपकी कुंडली में छठे, आठवें, बारहवें भाव में राहु होता है, या ऐसा व्यक्ति बुरे काम में लिप्त होता है, इलीगल एक्टिविटी के अंदर लिप्त होता है मित्रों। तो हमने चर्चा करी चार स्थितियों की जो जन्म कुंडली के अनुसार राहु, इससे आप पता कर सकते हैं कि आपकी कुंडली के अंदर राहु की स्थिति क्या है। अब कुल मिला के अगर देखा जाए मित्रों तो नौ ग्रहों के अंदर जो दो ग्रह हैं वो व्यक्ति को राजा से रंक बना देते हैं और हर साल मैं किसी ना किसी घटना के माध्यम से रूबरू होता हूं जिसमें ये जो दो ग्रह हैं ना मित्रों, ये जीवन को सबसे ज़्यादा बदलते हैं। पहला ग्रह मित्रों शनि होता है, दूसरा ग्रह राहु होता है। अब मित्रों बात कर लेते हैं आपकी राशि पे क्या इफेक्ट रहेगा इस राहु राशि परिवर्तन का, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों में राहु राशि परिवर्तन का क्या इफेक्ट होने वाला है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो मीन राशि वालों की अगर बात करें तो मीन राशि वालों के लिए राहु का गोचर तृतीय है, तो कहीं ना कहीं विदेश यात्रा का आपका योग बनेगा, रिलेशनशिप बहुत अच्छे होने वाले हैं, साथ ही साथ आपका जनसंपर्क बढ़ सकता है, आपको मशहूरी मिलेगी, यानी कि आपको अच्छा फेम मिलने वाला है 2000 मतलब इन इन 18 महीने के अंदर। राहु की जो पांचवी दृष्टि है वो कहीं ना कहीं आपको विदेशों से इनकम प्राप्त होगी, विदेशों से संबंधित कॉन्ट्रैक्ट प्राप्त होगा या विदेशों से संबंधित कोई डील आपकी बनाएगी। राहु की जो सातवीं दृष्टि है कहीं ना कहीं भाग्य से ज़्यादा इस वक्त आपका मेहनत और आपका व्यवहार आपका काम करेगा, यानी भाग्य से इतना इफेक्ट नहीं मिलेगा मीन राशि वालों को जितना उनकी मेहनत उनको ज़्यादा करनी पड़ेगी 18 महीने, और व्यवहार अच्छा रखना पड़ेगा, काम अच्छा बनेगा। साथ ही साथ राहु की जो नौवीं दृष्टि है कहीं ना कहीं प्रेम और विवाह के संबंध आपके बनते हैं, यानी कि विवाह के अचानक योग बन जाएंगे। जो अविवाहित हैं, जो विवाह के लिए ललायित हैं, जो रिलेशन में बड़े डाउटफुल हैं मीन राशि वाले, तो उनका एकदम से विवाह के योग बन जाएंगे। और जो कुंवारे हैं उनके प्रेम के योग बन जाएंगे। और थोड़ा सा मीन राशि वाले जातक और जातिकाओं को 18 महीने विवाह से संबंधित रिलेशन में सावधानी से रखना है, क्योंकि अनैतिक संबंध भी बन जाते हैं। ऐसे में जब राहु की सप्तम में दृष्टि होती है, ये सप्तम भाव में राहु का गोचर होता है, तो कहीं ना कहीं हमारे अनैतिक संबंध भी बनते हैं। तो इसके लिए आपको बड़ी सावधानी रखनी है। तो मित्रों, ये था मीन राशि वालों पे राहु के राशि परिवर्तन का इफेक्ट। इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।